स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। आज हम National Education Policy यानी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की बात करने वाले हैं। आप सभी लोगों ने एनईपी के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ रखा होगा, तो उसी एनईपी के जो टॉप 20 क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, उसी की हमने एक सीरीज लेके आए हैं। और प्लीज पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है और मैं गारंटी लेता हूं कि एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में एनईपी यानी National Education Policy से 100% पूछा ही पूछा जाएगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं वीडियो को और प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा सभी के साथ। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है कि नई शिक्षा नीति 2020 के प्रावधानों को लागू करने में सरकार शिक्षा पर जीडीपी का कितना प्रतिशत खर्च करने वाली है, यानी कि जो टोटल जीडीपी होगी देश की उसका कितना प्रतिशत शिक्षा पे खर्च होगा। ध्यान रखिएगा 6% यानी कि 6% शिक्षा पर सरकार खर्च करेगी टोटल जीडीपी का, यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। सेकंड हमारा क्वेश्चन है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। इस क्वेश्चन पे आप स्टार लगा लो जितने लगा सकते हो, 100% चांस है ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने के, चाहे वो करंट अफेयर के फॉर्म में आप ले लोगे, चाहे वो आप CTET वगैरह के फॉर्म में ले लोगे, हर एक पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखिएगा इसका नाम बदलकर कर दिया गया है शिक्षा मंत्रालय, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये शिक्षा मंत्रालय इसका नाम बदलकर क्यों कर दिया गया, क्या यह नाम अच्छा नहीं लग रहा था? देखिए नाम अच्छा लगने वाली बात नहीं है, सरकार का यह मानना है कि हम शिक्षा को संसाधन के रूप में नहीं मान सकते, है ना, ये कोई ये कोई व्यापार नहीं है। वैसे आप तो व्यापार बन ही गया है, बट सरकार का ऐसा मानना है ये कोई संसाधन नहीं है, तो इसीलिए इसका नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। तो बी ऑप्शन हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे, और लाइक बटन पे प्रेस सभी लोग करते हुए जाइएगा। थर्ड हमारा क्वेश्चन है, स्कूली शिक्षा का स्वरूप बदलकर क्या कर दिया गया है। समझने की कोशिश करिएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो पहले, अब पहले क्या इस टाइम एट प्रेजेंट टाइम पे क्या शेड्यूल है, 10+2+3 का कॉन्सेप्ट चल रहा है, यानी कि पहले आप क्लास 10 तक पास करोगे, ठीक है, उसके बाद 11th और 12th पढ़ोगे। इसी 11th और 12th को हम फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का रूप देते हैं, ठीक है, यानी 11th को फर्स्ट ईयर कहते हैं और सेकंड ईयर को क्या कहते हैं, 12th कहते हैं। और ये जो प्लस थ्री लिखा होता है एट प्रेजेंट टाइम पे जो चल रहा है शेड्यूल, उसमें प्लस थ्री होता है कि आप ग्रेजुएशन कर लीजिए 3 साल पे, ये इस समय चल रहा है। लेकिन अब सरकार ने इसको बदल दिया है, नई शिक्षा नीति पे इसको कर दिया है 5+3+3+4 का कॉन्सेप्ट इसको दे दिया है। अब देखो ये तो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है 5+3+3+4, बट यहां पर मैं आपको 10 सेकंड में थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। देखो ये जो 5 लिखा हुआ है आपके सामने ना, एक्चुअली में इसको कहते हैं हम फाउंडेशन कोर्स, जैसे मान लो कि पहले सरकार क्या कहती थी, सरकार कहती है कि आप बच्चा जो है वो छह साल की उम्र में स्कूल में उसका एडमिशन हो जाना चाहिए। लेकिन अब एट प्रेजेंट टाइम में जो नई शिक्षा नीति लागू हुई है, सरकार उसमें कह रही है कि नहीं, बच्चा जब तीन साल का हो जाए तभी आप इसको स्कूल में डाल दीजिए, ठीक है। सरकार का कहना है कि हम तीन साल तक बच्चे को कुछ नहीं पढ़ाएंगे, और वही काम ये प्री फाउंडेशन कोर्स में सरकार कह रही है। ये कह रही है जो पांच लिखा हुआ है यहां तीन साल तक बच्चे को हम कुछ भी नहीं पढ़ाएंगे, हम सिर्फ उसको प्ले वे यानी कि खेलना सिखाएंगे। जैसे बच्चा घर स्कूल जाने से भागता है तो सरकार का कहना है कि हम स्कूल आप बच्चे को भेजिए, जो बच्चा घर पे खेल खेलता है वही खेल हम उसको घर पे स्कूल पे खिलाएंगे, ताकि बच्चे का जो मन है स्टार्टिंग से ही स्कूल जाने में लगने लगे, ठीक है। तो तीन साल तक जो है टीचर उसको जो है कोई खेल खेलने के लिए कहेंगे, पेंटिंग वगैरह कराएंगे, सब कुछ काम करेंगे तीन साल तक। और जो बच्चे दो साल है पांच साल में, इन्हीं दो साल में जो बच्चे हैं उनको जो है ए बी सी डी या फिर जो भी इनका प्री लेवल का कोर्स होता है उसको पढ़ाने की बात करेंगे, ठीक है। बाकी ये जो सारी चीजें हैं ये थोड़ा सा बड़ा है तो इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूं। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा है, त्रिभाषा त्रिभाषा फार्मूला सभी राज्यों को मानना जरूरी नहीं है, इनमें से कौन सी भाषा को रखा गया है, ठीक है। अब देखो यहां पर त्रिभाषा यानी कि ट्रायंगुलर फार्मूला की यहां पर बात की जा रही है, जैसे अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू, क्षेत्रीय भाषा कौन सी भाषा यहां पर सही है, ठीक है, ये चीज यहां पर पूछी गई है। अब एक चीज यहां पर समझने की कोशिश करना, त्रिभाषा का फार्मूला हो गया कि जैसे अंग्रेजी हो गया और हिंदी हो गया, उर्दू हो गया, यहां पर बात सिर्फ उर्दू की नहीं की गई है। एक पर्टिकुलर किसी भी हम कह सकते हो जैसे हिंदी और इंग्लिश तो हमारा जो है मानना ही मानना है, हमें बोलना ही बोलना है, हमें सीखना ही सीखना है, है ना। लेकिन जो उर्दू है ना, इसको क्या कहते हैं, एक पर्टिकुलर एरिया, एक पर्टिकुलर समुदाय के लोग ही बोलते हैं, तो इसको इंक्लूड नहीं किया गया है। उसकी जगह पर उसकी एरिया का जो रीजनल लैंग्वेज है, जो क्षेत्रीय भाषा है ना, उसको इंक्लूड किया गया है। तो ए, बी और डी यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, तो डी यहां पर आपका है, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, और देखिए सभी लोग सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो। यहां नीचे लाल कलर का बटन होगा, उस पर प्रेस करके सब्सक्राइब करिएगा और ऑल पे क्लिक करके सारी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाया करेंगी, ठीक है। फिफ्थ हमारा क्वेश्चन है कि स्कूली शिक्षा में five plus three plus three plus four के चार स्तर में पांच को कौन सी स्कूलिंग कहते हैं। अभी भी मैंने आपको बताया ये प्री प्राइमरी स्कूल होता है, फाउंडेशनल कोर्स इसको बोलते हैं, तो ए ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। कौशल विकास कोर्स किस वर्ग क्लास से स्टार्टिंग होगा। मैं जब आपको सीडीपी वगैरह ऐसा पढ़ाता हूं तो मैंने आपको बीच बीच में बता दिया है कि जो सरकार है ना वो कह रही है कि जब आप क्लास सिक्स में पहुंच जाओगे तो हम दस दिन के लिए एक कोर्स लॉन्च करेंगे जो कि आपका स्किल डेवलप करेगी। यानी जब बच्चा पढ़ करके उसकी पढ़ाई कंप्लीट होगी तो उसके अंदर स्किल पहले से होगी, तो उसको नौकरी के लिए इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। वही कह रहा है कि कौशल विकास किस कोर्स से शुरू होगी, तो ये क्लास सिक्स से स्टार्ट हो रही है, तो बी ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। लाइक बहुत कम आ रहे हैं तो लाइक बटन पे प्रेस तो जरूर प्रेस करिएगा।
सेवंथ हमारा क्वेश्चन है कि नई शिक्षा नीति में कम से कम किस वर्ग यानी कक्षा तक मातृभाषा में शिक्षा देना अनिवार्य है। देखो मातृभाषा क्या होती है, मातृभाषा होती है जो हमारी बोलचाल की भाषा है, जो भाषा हम अपनी फैमिली के साथ बोलते हैं, अपने दोस्तों के साथ बोलते हैं, अपनी जो हम दैनिक जीवन की जो हमारी दिनचर्या है उसमें इस्तेमाल करते हैं, वही हमारी मातृभाषा होती है। ठीक है, अब यहां पर किस कक्षा तक कहा है, तो ये हुई हमारी कक्षा पांच तक की जो, जो स्टूडेंट होंगे उनको मातृ शिक्षा में ही शिक्षा देना अनिवार्य किया गया है। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। एट्थ हमारा क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 के कितने साल बाद आया है। अब यहां पर एक चीज समझना, नई शिक्षा नीति अब तक कितनी बार आ चुकी है ये आपको जानने की जरूरत है। देखो एक बार आई 1968 में, एक बार आई 1986 में, एक बार आई अब ये 2020 में। बहुत लोग कहते हैं सर चार बार 1992 में भी तो आई है। देखो ये 1986 को संशोधित कुछ अपडेट किया गया था 1992 में, है ना, खासकर कोई बहुत ज्यादा अपडेट नहीं था इसीलिए इसको काउंट नहीं किया जाता है इसमें, लेकिन इसीलिए इसको हमने तीन जो है मानते हैं कि जो है तीन बार ही अब तक बदलाव किए जा चुके हैं। तो 1986 से अगर 2020 की हम अगर हम थोड़ा सा घटा करके देखेंगे तो 34 साल हमारा यहां पर आएगा। तो एट्थ का जो हमारा डी ऑप्शन होगा वो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। नाइन्थ हमारा क्वेश्चन है, नेशनल असेसमेंट सेंटर किनके लिए बनाया गया है। ठीक है, समझने की कोशिश करिएगा, जो नेशनल असेसमेंट जो सेंटर है ना वो बनाया गया है बच्चों के लिए। यहां पर अभिभावक की कोई जरूरत नहीं है, यहां पर टीचर की कोई जरूरत नहीं है ना। ये असेसमेंट का मतलब इसलिए बनाया गया कि बच्चा सिर्फ टीचर पे डिपेंड ना रहे, बच्चा एग्जाम पे डिपेंड ना रहे, बच्चा खुद की असेसमेंट खुद कर पाए, अपना मूल्यांकन वो खुद कर पाए कि यार इतने क्वेश्चन मैंने किए थे, इतने मेरे सही हो पाए, इसका मतलब मुझे और मेहनत करने की जरूरत है। तो ये असेसमेंट सेंटर बच्चों के लिए खोले गए थे, तो ए ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, चलिए टेंथ हमारा क्वेश्चन है, उच्च शिक्षा में किस पोस्ट को हटा दिया गया है। अभी हाल ही में जो नई शिक्षा नीति आपने पढ़ा होगा उसमें एक ऐसा कोर्स था जिसको हटा दिया गया है और उस कोर्स का नाम है एमफिल। ठीक है, एमफिल को हटा दिया गया, यानी कि एमए के बाद आप सीधे पीएचडी कर सकते हो। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, एमफिल को अब हटा दिया गया है, है ना। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। 10 क्वेश्चन हो चुके हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक बटन पे प्रेस जरूर करिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया आप तक तो सब्सक्राइब तो जरूर ही करिएगा, है ना। चलिए इलेवेंथ हमारा क्वेश्चन है कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन का अर्थ क्या है, मीनिंग क्या है नेशनल रिसर्च फाउंडेशन का। देखो नाम से ही पता चल रहा है जहां पर रिसर्च होगी वहीं पर तो शोध वगैरह किए जाएंगे, तो सीधा सा मतलब यहां पर है शोध को बढ़ावा देने के लिए जो रिसर्च फाउंडेशन है यही उसका वर्क होता है। ठीक है, इलेवेंथ का जो हमारा सी ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। जितने क्वेश्चन मैं इस सेशन में आपको करा रहा हूं, आई गारंटी एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता ही बनता है एनईपी से, और इस बार इसी 20 क्वेश्चन में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को 100% जरूर मिलेगा, है ना।
ट्वेल्थ हमारा क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति 2020 में किस वर्ष तक स्कूली शिक्षा में 100% का लक्ष्य रखा गया है, यानी कि जो स्टूडेंट हो ना वो 100% तक आए, यानी कि उनकी अटेंडेंस जो हो, चाहे आप क्वालिफिकेशन की बात कर लो, चाहे जिस तरीके से बात कर लो, उनको 100% चाहिए। आप बच्चा जो है स्कूल में 100% आए ही आए। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब 2030 तक की इनका जो है रखा गया है टारगेट कि बच्चा 100% स्कूल में अपना जो है अटेंडेंस रखता हो। तो डी ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। थर्टींथ हमारा क्वेश्चन है कि नई शिक्षा नीति में उच्च शिक्षा में जीईआर को 50% करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है। ठीक है, अब देखो जीईआर का मतलब क्या हुआ, अभी मैंने आपको बताया ग्रॉस इन्वॉल्वमेंट रेशियो की यहां पर बात करते हैं, तो अभी आपको मैंने यहां पर बताया 2030 तक, रेशियो यहां पर 2035 लिखा हुआ है, ध्यान रखिएगा 50% की अगर हम बात करेंगे तो 2000 हम 35 लगा करके आएंगे, अगर दो सौ प्रतिशत की हम बात करेंगे तो हम यहां पर 2030 लगा करके आएंगे। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ऐसा क्यों रखा गया है, बट इतने ज्यादा 2035-30 तक 15-20 साल पता नहीं क्या ही हो, कोई और नई पॉलिसी आ जाए, इतना दिन तक ये लोग टारगेट क्यों ही रखते हैं, मुझे अब तक ये चीज समझ में नहीं आई है, है ना। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पे। सरकार की पॉलिसी है, जो कह रहे हैं वो करना ही पड़ेगा। नई शिक्षा नीति में बहुभाषावाद को बढ़ावा देने के लिए किस भाषा को नहीं लिया गया है? ठीक है, ध्यान रखिएगा नहीं लिया गया है। जिस भी क्वेश्चन पे नहीं लिखा हो उस क्वेश्चन को हमें बहुत ही ध्यान से रखना होता है। ध्यान रखिएगा, पाली भाषा, पारसी भाषा और प्राकृतिक भाषा, ये तीनों भाषा को लिया गया है, लेकिन जो मगही भाषा है ना, I hope कि ये लैंग्वेज बिहार की है, I am not sure, अगर आपको पता है तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। I hope कि मगही भाषा है और इसी को जो है बहुभाषावाद में शामिल नहीं किया गया है, तो ए ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। NEP 2020 पे 100% युवा और प्रौढ़ शिक्षा का केंद्र कौन सा साल है? यानी टारगेट की वही बात की जा रही है जैसा अभी मैंने आपको बताया था कि जहां पर 100% की बात आती है वहां आपको 2030 टिक करके आना है, और जहां पर 50% की बात आएगी वहां आपको 2035 टिक करके आना है। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे, और लाइक जरूर करते हुए चलिएगा सभी लोग। लाइक अभी भी काफी कम है, आप लोग वीडियोस तो देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, या लाइक और पूरी लाइफ में आपको कहीं पर भी काम नहीं आएगा, जहां भी काम आएगा यहीं पर काम आएगा, और आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलेगा तो हमें और अच्छी वीडियोस बना सकते हैं। ठीक है, तो प्लीज लाइक तो जरूर किया करिए। सिक्सटीन हमारा क्वेश्चन है कि NEP 2020 का मसौदा किसने तैयार किया था, यानी कि ड्राफ्ट किसने तैयार किया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा लो, 100% चांस है आपके एग्जाम में पूछे जाने के, और ये कस्तूरी रंजन समिति थी, तो बी ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16।
सेवनटीन्थ हमारा क्वेश्चन है, स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा किसके द्वारा तैयार किया गया था, यानी कि नेशनल कैरिकुलम फ्रेमवर्क, ठीक है। एनसीएफ की बात करते हैं, एनसीएफ के बारे में बहुत डिटेल में मैंने वीडियो बना रखी है, नहीं देखा यहां ऊपर आई बटन पे आ रहा होगा, वहां पर क्लिक करके आप वीडियोस को देख लेना, ठीक है। तो देखो, इसको स्कूली शिक्षा के लिए जो एनसीएफ तैयार किया गया था वो तैयार किया गया था आपका एनसीईआरटी, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा यहां पर करेक्ट ऑप्शन होगा, एनसीईआरटी के द्वारा एनसीएफ 2005 की हम बात करते हैं, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। एटीन्थ हमारा क्वेश्चन है, परख नामक नए राष्ट्रीय आकलन केंद्र की स्थापना किसके लिए स्थापित होगी, ठीक है। एक जो है आकलन करने के लिए, एक असेसमेंट करने के लिए एक सेंटर खोला जाएगा जिसका नाम है परख, और वो किसके लिए होगा, सिंपल सा है, ये पूछा गया है। ध्यान रखिएगा, मैंने अभी आपको बताया था कि एक मूल्यांकन सेंटर खोला जाएगा बच्चों के लिए, ताकि बच्चे खुद का मूल्यांकन खुद कर सकें, वो अपना असेसमेंट खुद कर सकें, किसी के ऊपर वो डिपेंड ना रहें, चाहे वो उनके पेरेंट्स हो, चाहे वो टीचर्स हो, चाहे कोई भी हो। तो बच्चों के प्राकृतिक मूल्यांकन के लिए सिस्टम स्थापित किया जाएगा, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। सब्सक्राइब जरूर करिएगा, यहां ऊपर लाल बटन का लाल बटन दिख रहा होगा आपको, उस पर प्रेस करिएगा और बगल में एक बेल आइकन होगी, घंटी होगी, उसको दबा के ऑल पे क्लिक जरूर करिएगा। कि academic bank of credit card क्या है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, जितने क्वेश्चन छोटे होते हैं ना वो क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि बच्चा जो सोचता है बहुत इजी है, वहीं वो गलती कर जाता है। तो 19 ध्यान रखिएगा, उच्च शिक्षा संस्थानों से प्राप्त संख्या क्रेडिट को डिजिटल सुरक्षा प्रदान करने के लिए क्या है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट का इस्तेमाल किया जाएगा। तो डी ऑप्शन हमारे यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। 20 हमारा क्वेश्चन है कि अध्यापक के लिए न्यूनतम डिग्री योग्यता 4 वर्ष कब तक अनिवार्य कर दिया जाएगा, ठीक है। आपको पता होगा अध्यापक के लिए, यानी कि आप बीएड वगैरह की हम बात कर लेते हैं, तो ये जो है अभी जल्द ही लागू नहीं की जाएगी, ये आपकी कम से कम 2030 से 2035 तक लागू की जाएगी। तो यहां पर आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अभी जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा, अभी ये चीज लागू नहीं होगी। और इसका टारगेट रखा गया है 2030 और 35 तक, यहां पर हमें सिर्फ 35 दिख रहा है, तो सी ऑप्शन हमारे यहां पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरे 20 क्वेश्चन की सीरीज हमने कर ली। आई होप कि सेशन आपको जरूर पसंद आया होगा। दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियोस पहुंच पाए। Thank you so much watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe.